अंजलि ने अपना सपोर्ट करा और पब्लिक ने अंजलियंस को ट्रोल कर दिया।
बिल्कुल भाई। अंजलि।
Elvish Yadav जब से जेल से बाहर आए हैं, तब से वो किसी न किसी वजह से चर्चा में बने हुए हैं। स्नेक एंड वेनम केस में फंसे Elvish Yadav बाहर आते ही सबसे पहले सूरत में होली का एक इवेंट अटेंड करते नजर आए, जहां उन्हें देखने के लिए हजारों की तादाद में लोग इकट्ठा हो गए। इसके बाद जब बीते दिनों मुनव्वर फारूकी को हुक्का बार में रेड की वजह से पुलिस ने हिरासत में लिया, तो यूट्यूबर तुरंत ही सोशल मीडिया पर एक्टिव हो गए। मुनव्वर फारूकी के बाद अब एल्विश के निशाने पर kachabadam गर्ल Anjali Arora आ गई हैं। उन्होंने अंजलि के फैंस पर बड़ी बयानबाजी की है। आपको बता दें कि Elvish Yadav का जब यूट्यूबर सागर ठाकुर उर्फ मार्शल से झगड़ा हुआ था, तो उस दौरान Anjali Arora ने उनके समर्थन में इंस्टा स्टोरी पर एक पोस्ट शेयर किया था और कहा था कि अंजलियंस उनके साथ हैं। हालांकि जब बिग बॉस ओटीटी 2 के विनर Elvish Yadav जेल गए थे तो एक्ट्रेस के सुर बिल्कुल बदल गए थे और उन्होंने इसे महज टीआरपी के लिए किया हुआ स्टंट बताया था। अब जब Elvish Yadav जेल से बाहर आ गए हैं तो वो भी Anjali Arora और उनके फैंस पर निशाना साधने से पीछे नहीं रहे। उन्होंने अपने एक्स अकाउंट पर एक ट्वीट करते हुए लिखा कि आज मुंबई को सिर्फ अंजलियंस ही बचा सकते हैं। अंजलि के फैंस भी Elvish Yadav की इस बयानबाजी का जवाब देने से पीछे नहीं हटे। kachabadam गर्ल के फैन ने कमेंट करते हुए लिखा, मुंबई की हालत भी आज बिल्कुल वैसी है जैसे कुछ दिन पहले आपकी थी। दूसरे यूजर ने लिखा, एल्विश हम अंजलियंस पर पहले से ही बहुत प्रेशर है, स्पीड ब्रेकर्स भी हटवाने हैं, अब किसी की मदद नहीं कर सकते हम। अन्य यूजर ने लिखा, यार तुझे भी तो अंजलियंस ने ही बचाया था।